हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल प्रेगनेंसी सिम्टम्स। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप प्रेग्नेंट हो जाती हैं लेकिन आपको प्रेगनेंसी नहीं चाहिए तो आपके पास क्या ऑप्शंस हैं, किस तरीके से आप इस अनवांटेड प्रेगनेंसी यानी कि अनचाहे गर्भ से छुटकारा पा सकते हैं। कई वीडियोस आपको बताते हैं प्रेगनेंसी रोकने के उपाय, यानी कि वो बेसिकली प्रेगनेंसी प्रिवेंट करने के उपाय बताते हैं, यानी कि किस तरीके से आप प्रेग्नेंट ना हो अगर आप नहीं चाहती। लेकिन इस वीडियो में हम जानेंगे कि ऑलरेडी अगर आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं, आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ गया है, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट किट में दो लाइनें आ गई हैं पिंक कलर की, तो अब आप क्या कर सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट होती है, उसके अंदर अंदर अगर आपको पता चल जाता है कि आप प्रेग्नेंट हैं तो आप दवाइयों के द्वारा भी अबॉर्शन कर सकते हैं। ये जानकारी कई महिलाओं को नहीं होती है, एक प्रॉब्लम तो ये आती है। दूसरा, कई महिलाएं टाइम से अपनी प्रेगनेंसी डायग्नोज नहीं कर पाती हैं, यानी कि हर महिला को अपना जो एक्सपेक्टेड पीरियड की डेट होती है वो ज़रूर पता होनी चाहिए, और अगर पीरियड मिस हो जाता है तो उन्हें इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि पीरियड अगर एक हफ्ते से ज़्यादा मिस हो गया है, एक हफ्ते से ऊपर हो गया है, चढ़ गए हैं दिन आपके, तो आपको बिल्कुल वहाँ पे प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना चाहिए अगर ऐसी संभावना है आपके प्रेग्नेंट होने की, ताकि टाइम से बिल्कुल आपको ये पता चल सके जल्द से जल्द कि आप प्रेग्नेंट हो गई हैं। तो जल्द से जल्द कैसे पता चलता है, वो ये है कि जब आपका एक्सपेक्टेड पीरियड की डेट्स पे पीरियड नहीं आता है, एक हफ्ते उसके बाद आपको रुकना होता है, क्योंकि बहुत जल्दी भी अगर आप प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेंगे तो वो नेगेटिव आएगा, तो आपको आ, मतलब पॉजिटिव होगी प्रेगनेंसी, आप प्रेग्नेंट होंगी लेकिन फिर भी टेस्ट नेगेटिव आएगा अगर आपने बहुत जल्दी कर लिया है तो। तो कम से कम सात दिन रुकिए अपने एक्सपेक्टेड पीरियड की डेट के बाद। अगर एक हफ्ते के बाद भी पीरियड नहीं आता है तो आप प्रेगनेंसी टेस्ट करके वहां पे देखिए, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट किट्स जो होती हैं, जैसे प्रेगा न्यूज़ है और भी कई सारे ब्रांड्स हैं जो हर मेडिकल स्टोर में मिल जाते हैं, तीस से पचास रुपए के बीच में इनकी कीमत होती है। तो उसको आप घर पे लाके अपनी यूरिन ड्रॉप्स डाल के टेस्ट करके ये देख सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट तो नहीं हो गई हैं। तो एक चीज़ तो ये पता होनी चाहिए, जल्दी से जल्दी डायग्नोसिस बन जाना चाहिए प्रेगनेंसी का। दूसरा फैक्ट जो आपको पता होना चाहिए वो ये है कि एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट ही होती है, आप प्रेगनेंसी के हर स्टेज में दवाइयों का यूज़ करके अबॉर्शन नहीं कर सकते हैं। एक पर्टिकुलर स्टेज से ज़्यादा अगर आपकी प्रेगनेंसी बढ़ चुकी है तो फिर आपके पास डीएनसी का ही ऑप्शन रहता है, यानी कि आपको हॉस्पिटल जाके एक प्रोसीजर कराना होता है जिसको डीएनसी बोलते हैं, उसके द्वारा आपका अबॉर्शन होता है। अब वो कितने दिन की लिमिट होती है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। थ्योरेटिकली या कई जगह आपको ऐसा लिखा हुआ मिलेगा या कई लोग आपको बताते भी हैं इंटरनेट पे कि 70 डेज तक, यानी कि जो लास्ट आपका मेंस्ट्रुअल पीरियड आया था उसका जो पहला दिन था, जिस दिन आपका फ्लो जो था ब्लड का वो स्टार्ट हुआ था, वहां से काउंट करें तो 70 डेज यानी कि 10 वीक्स की प्रेगनेंसी तक अगर आप अबॉर्शन पिल्स यानी कि जो दवाएं आती हैं, जो गोलियां आती हैं, अबॉर्शन के लिए, उनको यूज़ करते हैं तो आपका अबॉर्शन हो सकता है। लेकिन मैं आपको एक फैक्ट ज़रूर बताना चाहती हूँ और एम्फेसाइज करना चाहती हूँ इस बात पे कि एलएमपी की जो फर्स्ट डेट होती है, यानी कि लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड जो आया था उसका पहला दिन से अगर आप काउंट करेंगे तो 49 डेज के अंदर अंदर अगर आप इन गोलियों को ले लेते हैं तो ये ज़्यादा इफेक्टिव और ज़्यादा सेफ होती हैं यूज़ करने के लिए। हाँ, थियोरेटिकली बिल्कुल ऐसा बोला जाता है कि 70 डेज तक भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें वो इतनी 49 डेज के बाद वो इतनी इफेक्टिव और इतनी सेफ नहीं रह जाती है। आ, इसलिए अगर बेहतर यही रहेगा कि 49 डेज के अंदर अंदर आपकी प्रेगनेंसी डायग्नोज हो जाए और आप इन पिल्स को यूज कर लें। ये वीडियो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हर महिला को इसकी जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। इसलिए मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अपनी फ्रेंड्स में जो भी लेडीज़ हैं सभी में अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो महिलाओं का काफ़ी इससे भला हो सकता है। अब हम जान लेते हैं कि वो दवाएं कौन सी होती हैं जिसके द्वारा आप अनवांटेड प्रेगनेंसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये फैक्ट भी बता देती हूँ कि ये जो मेडिसिन्स के नाम मैं आपको बताने जा रही हूँ, यूज़ करने का तरीका भी बता रही हूँ, बिल्कुल ये आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है। आपको ये प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स ड्रग्स हैं क्योंकि ये ओवर द काउंटर नहीं मिलती हैं, आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ही ये दवाएं मिलती हैं। तो सेफ यही रहेगा कि पहले अगर आपकी प्रेगनेंसी हो गई है तो आप अपने डॉक्टर से मिल लें, कंसल्ट कर लें किसी गायनेकोलॉजिस्ट के साथ, वो आपके कुछ पर्टिकुलर टेस्ट्स करा के देख लें कि आपके लिए ये जो अबॉर्शन पिल्स हैं ये यूज़ करना सेफ है कि नहीं है, और तभी आप उनकी सलाह से, अपने डॉक्टर की सलाह से इन दवाओं को यूज़ कीजिए। तो ये मैं पहले ही आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ। अब ये दवाएं कौन सी होती हैं? एक्चुअली जो अबॉर्शन किट्स होती हैं, अबॉर्शन किट्स आती हैं, ये पिल्स जो होती हैं जनरली एक पत्ते में पांच गोलियां आती हैं। तो अलग-अलग ब्रांड नेम से आती हैं, एमटीपी किट है, मिफेजेस्ट किट है, अनवांटेड किट है, तो ये अलग-अलग ब्रांड की होती हैं दवाएं। तो इसमें एक पत्ते में पांच गोलियां होती हैं, एक बड़ी गोली होती है और चार छोटी गोलियां होती हैं। बड़ी गोली जो होती है वो मिफेप्रिस्टोन की गोली होती है और चार छोटी मीजोप्रोस्ट की गोलियां इसमें होती हैं। तो इसको यूज़ करने के लिए आपको क्या करना होता है, पहली चीज़ तो जो मैंने आपको बताई ध्यान रखिएगा कि अगर 49 डेज ही हुए हैं अभी तक आपकी प्रेगनेंसी को तो आप इसे यूज़ करेंगे तो ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होगी। तो पहले दिन आपको मिफेप्रिस्टोन की एक गोली लेनी होती है। मिफेप्रिस्टोन क्या काम करती है कि ये जो आपके बच्चे की ग्रोथ हो रही होती है उसको रोक देती है वहीं पे। इसके बाद अगले दिन आपको कोई दवा नहीं लेनी होती है। उसके अगले दिन आप दो गोली मिसोप्रोस्ट की ले सकते हैं। जनरली चार घंटे के अंदर अंदर ब्लीडिंग स्टार्ट हो जानी चाहिए, अगर नहीं हो रही है तो बाकी की दो गोली भी आप ले लीजिए। कई डॉक्टर्स आपको ये भी सलाह देते हैं कि आप दो गोली मुंह से निगल लीजिए और दो गोली अपने वेजाइना में रख लीजिए, इस टाइप की सलाह भी आपको मिलती है। तो जैसे आपके डॉक्टर एडवाइस करें आप बिल्कुल वैसे कर सकते हैं।
जनरली क्या होता है कि उसके चार घंटे के अंदर ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। जो आपने पहली गोली खाई होती है मिफेप्रिस्टोन की जो बड़ी गोली होती है, उसके बाद किसी किसी को थोड़ी ब्लीडिंग हो सकती है, ज़्यादातर महिलाओं को उसके बाद ब्लीडिंग नहीं होती है। जब मीजोप्रोस्ट की गोलियां लेते हैं, छोटी गोलियां लेते हैं, तब ब्लीडिंग स्टार्ट होती है। तो जनरली क्या होता है कि चार घंटे के अंदर उसके बाद ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। अगर चौबीस घंटे वेट करने के बाद भी आपकी ब्लीडिंग नहीं स्टार्ट हुई है तो आपको वहाँ पर डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी होता है। अब आपको ब्लीडिंग होगी, अब इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। जब आप ये दवा लेते हैं आपको थोड़ा नोजिया हो सकता है, उल्टी आने का मन कर सकता है, उल्टी हो भी सकती है, किसी किसी को डायरिया भी हो सकता है। तो ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं, थोड़ा बहुत चक्कर आना, थोड़ा अनईजीनेस फील होना, ये इस दवा के साइड इफेक्ट्स होते हैं। अगर माइनर सिम्टम्स हैं, आप टॉलरेट कर पा रहे हैं तो ठीक है, लेकिन अगर दो दिन हो गए हैं तब भी ये सिम्टम्स नहीं जा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को दिखाना वहाँ पे ज़रूरी होता है। तो इस तरीके से दवाइयों के द्वारा अबॉर्शन हो जाता है अगर आप उसको टाइम से यूज़ करते हैं इन पिल्स को। ज़्यादा देर हो जाती है या फिर अगर आपने और ज़्यादा देर के बाद ये मेडिसिन ली और इफ़ेक्टिव नहीं हो पाया, ब्लीडिंग आपकी स्टार्ट ही नहीं हुई या हुई थोड़ी बहुत भी तो बेबी अबॉर्ट नहीं हो पाया, तो इन इन सब कंडीशन में आपको फिर डॉक्टर को दिखाना वहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो ये सारा प्रोसीजर आप अपने डॉक्टर के कंसल्टेशन के अंडर में ही करिएगा। एक और चीज़ जो ध्यान रखने की है वो भी मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आपके बहुत रेयरली ऐसा होता है, एक केस होता है जिसको एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोला जाता है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी में क्या होता है कि बच्चा आपके यूट्रस में चिपकने की बजाय फैलोपियन ट्यूब्स में चिपक जाता है या किसी और जगह पर चिपक जाता है। तो अगर वो कंडीशन हुई और आपने ये पिल्स ली तो ये थोड़ा सा हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, ये एडवाइजेबल भी नहीं होता है। इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि आप इन पिल्स को यूज़ करने से पहले एक बार अपने गायनेकोलॉजिस्ट से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिए, ताकि अल्ट्रासाउंड के द्वारा भी वो ये चेक कर ले कि आपका जो प्रेगनेंसी है वो आपके यूट्रस में ही है, कहीं फैलोपियन ट्यूब्स या किसी और जगह पे तो नहीं है, ये चीज़ एक्सक्लूड कर लें। दूसरा, अगर आप लंबे समय से आपकी कोई बीमारी है जिसका आपको ट्रीटमेंट चल रहा है, कोई दवाइयाँ आप लंबे समय से खा रहे हैं, तो वो बात भी आपको अपने डॉक्टर को बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि कुछ दवाएं होती हैं जिनके साथ इन पिल्स का यूज़ करना ठीक नहीं होता है। तो ये आपके डॉक्टर्स ही डिसाइड करेंगे कि आपके लिए अबॉर्शन पिल्स सेफ हैं कि नहीं है। इसलिए बिल्कुल अगर आपको अपनी अनवांटेड प्रेगनेंसी से छुटकारा पाना है तो सबसे पहले अपने किसी नज़दीकी गायनेकोलॉजिस्ट से कंसल्ट कीजिए। ज़्यादातर ये इफेक्टिव ही होती है। कई लोग पूछते हैं हम कितनी बार इसको यूज़ कर सकते हैं, तो देखिए बार बार यूज़ करना रिकमेंडेड तो नहीं होता है। ऑब्वियसली बेस्ट चीज़ ये होती है कि अगर आपको प्रेगनेंसी नहीं चाहिए तो आप कोई ना कोई बर्थ कंट्रोल का मेथड, जो रेगुलर मेथड होता है उसको यूज़ करिए। जैसे बैरियर मेथड है, आप कॉन्डम्स यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स आती हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके का कोई ना कोई रेगुलर मेथड आप यूज़ करिए। अगर आपकी ऑलरेडी मैरिज हो गई है, आपको दो बेबीज़ के बीच में गैप करना है तो आप कॉपर्टी लगवा सकते हैं, मल्टीलोड लगवा सकते हैं। इस तरीके के कई सारे मेथड्स हैं जिनमें से आपको जो बेस्ट सूट कर रहा है आप यूज़ कर सकते हैं। तो बार बार प्रेगनें अनवांटेड प्रेगनेंसी होना बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होता है महिला के लिए, क्योंकि अबॉर्शन का जो प्रोसेस होता है ऑब्वियसली उसमें थोड़ी प्रॉब्लम तो होती ही है और ब्लड लॉस भी होता है, तो उससे वीकनेस वगैरह आ सकती है।
और स्पेशली अगर आप में ऑलरेडी आयरन की कमी है या आप एनीमिक हैं तो भी आपके लिए ठीक नहीं है इस तरीके का ब्लड लॉस। तो हर तरीके से अनवांटेड प्रेगनेंसी होना तो हेल्दी नहीं होता है। तो इसलिए ये क्वेश्चन कि बार बार हम इसे यूज़ कर कर सकते हैं वो ठीक नहीं है। आपको बिल्कुल कोई ना कोई regular method of contraception use करना चाहिए। केवल इमरजेंसी में अगर गलती से प्रेगनेंसी हो गई है तो आप इन अबॉर्शन पिल्स को यूज़ कर सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह से। दूसरी चीज़, कई बार जो जिनके बेबी हो गया होता है और वो ब्रेस्ट फीड करा रही हैं अपने बेबी को और उन्हें प्रेगनेंसी हो जाती है तो बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है क्योंकि बच्चा छोटा होता है और दूसरी प्रेगनेंसी के लिए महिला हेल्थ वाइज भी तैयार नहीं होती है, मेंटली भी तैयार नहीं होती है। तो उस कंडीशन में ये प्रश्न उठता है क्या वो ये जो अबॉर्शन पिल्स होती हैं उनको ब्रेस्ट फीड करते वक्त यूज़ कर सकती हैं कि नहीं? तो इसका जवाब है कि बिल्कुल हाँ, आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो भी आप इन पिल्स को यूज़ कर सकते हैं सेफली, लेकिन अपने डॉक्टर की सलाह से ही यूज़ करिएगा क्योंकि और फैक्टर्स भी होते हैं जो देखने होते हैं। अगर आपके लिए सूटेबल होगी अबॉर्शन पिल यूज़ करना तो इस तरीके से आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर देंगे। तो आज इस वीडियो में जो जानकारी मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट लगी मैंने आप लोगों को दी। ज़्यादातर महिलाओं को, सभी महिलाओं को ये ज़रूर पता होना चाहिए कि अगर एक अनवांटेड प्रेगनेंसी होती है तो उससे छुटकारा पाने के लिए दवाइयाँ होती हैं। हर बार ये ज़रूरी नहीं है कि आपको हॉस्पिटल जाके वहाँ पे डीएनसी करानी पड़े, ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। तो दवाइयों के द्वारा हो सकता है, लेकिन फिर आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि विद इन फोर्टी नाइन डेज जो एलएमपी था, लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड का जो पहला दिन था, वहां से लेके 49 डेज के बीच में आपकी प्रेगनेंसी अगर डायग्नोज हो चुकी है तो बेस्ट टाइम होता है अबॉर्शन पिल्स यूज करने के लिए। तो होपफुली आपको ये वीडियो कुछ अच्छा लगा होगा, यूजफुल लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो अपनी फीमेल फ्रेंड्स के साथ ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं के पास ये नॉलेज हो जो कि उनके लिए काफ़ी यूजफुल साबित होगी। इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरे प्रेगनेंसी से रिलेटेड आने वाले जो यूजफुल वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएँ और आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।